Khushi boutique channel को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिज़ाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Main Sharmila fageriya, aap dekh rahe hain Khushi boutique. आज मैं आपके लिए एक और यूजफुल वीडियो लेके आई हूँ। आज की video में मैं आपको बताऊंगी कि जैसे आप कुर्ती में गला कटिंग करते हैं, Front गले से Back गला डीप करते हैं, तो उसमें आप आर्महोल कैसे कटिंग करेंगे। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ इस कुर्ती में कटिंग करना कि हम Front gala chota और Back gala bada cutting करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, इससे पहले कर दीजिए एक लाइक, और जो आपको लाल कलर में सब्सक्राइब दिख रहा है उसको दबा के काला कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर से कर दीजिएगा। तो देखिए इस कुर्ती में हमें तीरा रखना है तेरह इंच। तेरह इंच के हिसाब से मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच पे निशान लगा लेती हूँ। तेरह इंच तीरा रखना है तो इसके हिसाब से मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच पे निशान लगा लेती हूँ। और यहाँ पे आर्महोल का निशान लगाएंगे साढ़े छः इंच पे, और यहाँ पे हम चेस्ट का निशान लगाएंगे उनतालीस इंच चेस्ट, तो यहाँ पे हम लगाएंगे पौने दस इंच पे निशान। यहाँ पे ये जो कपड़ा बचा है ये मार्जिन रहेगा तो इसको हम यहाँ से कटिंग नहीं करेंगे। यहाँ पे इस निशान को ऐसे मिला लेंगे और इस निशान को ऐसे मिला लेंगे। अब मैं यहाँ पे गला निशान लगा लेती हूँ। गला हम कटिंग करेंगे सवा दो इंच, सवा दो इंच चौड़ाई का निशान लगाएंगे और छः इंच लंबाई का। ये Front गला है जो छः इंच लंबाई है और सवा दो इंच चौड़ाई है। यहाँ पे इस निशान को ऐसे मिला लेंगे और यहाँ से गोलाई कर लेंगे। यहाँ पे आर्महोल की गोलाई करेंगे। आर्महोल की गोलाई हम ऐसे करेंगे इस तरह से। आप अपने हिसाब से नाप के आर्महोल की गोलाई कीजिए, जैसे आपकी चेस्ट यहाँ पे कितनी आती है उस हिसाब से आप यहाँ पे गोलाई कीजिए। तो मैं यहाँ पे ग्यारह इंच के हिसाब से गोलाई दे रही हूँ इस तरह से। इस निशान को हमने यहाँ से गोलाई दी है, लेकिन Back gala bada करेंगे तो इसके लिए आपको यहाँ से ऐसे सीधा करना है। जहाँ तक हमने गोलाई दी है इस निशान को हमें ऐसे सीधा करना है। यहाँ से आपको जैसे आधा इंच गोलाई में लेना है तो आधा इंच यहाँ से भी आपको कम करना है। यहाँ पे आपको देखना है कि यहाँ पे ये निशान सीधा करने के बाद ये तीरा भी छः इंच का बच गया है। अब हम Front गला और Front आर्महोल की कटिंग कर लेते हैं। इसके बाद मैं आपको Back गला और Back आर्महोल की कटिंग बताऊंगी। इस कपड़े को मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है, Front को डबल और Back को डबल। तो इस साइड से ये खुला है तो हम यहाँ से कटिंग करेंगे तो ये Front गले की कटिंग हो जाएगी। यहाँ पे ऐसे हमने कटिंग कर लिया। यहाँ से कंधी को अलग कर लेते हैं। Front आर्महोल की कटिंग कर लेते हैं।
ये फ्रंट आर्महोल की कटिंग कर ली है मैंने और ये फ्रंट गले की कटिंग कर ली है। अब हम निशान लगाएंगे बैक गला और बैक आर्महोल का, कि हमें बैक गला बड़ा करना है तो बैक आर्महोल कैसे कटिंग करना होगा। तो देखिए बैक गले का निशान लगा लेती हूँ मैं साढ़े सात इंच पे। आप चाहे आठ इंच का कटिंग करें, साढ़े आठ इंच का कटिंग करें, तो आपको सेम तरीके से कटिंग करना है। जैसे मैं यहाँ पे साढ़े सात इंच का निशान लगा लेती हूँ। इसको हम उठा देंगे और यहाँ पे इस निशान को सीधा करेंगे। यहाँ पे इस निशान को सीधा ले लेंगे और यहाँ से गोलाई करेंगे। अब हम इस कपड़े को रख देते हैं फ्रंट को ऊपर और यहाँ से बैक आर्महोल का निशान लगाएंगे। यहाँ तक हमें तीरा का निशान लगाना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं लगाना है। तो अब देखिए, जैसे हम इस तरीके से आर्महोल कटिंग करते हैं, अगर हम बैक गला बराबर कटिंग करते हैं या फिर छोटा कटिंग करते हैं तो यहाँ से हम डेढ़ इंच करीब पीछे हटा लेते हैं, इस तरीके से निशान लगाते हैं। अब देखिए हमने ये निशान लगाया है बैक गला बड़े का। बैक गला हमें बड़ा बनाना है तो इसलिए आपको ये वाला जो निशान है ये हमें पीछे हटाना होगा इस तरीके से, ऐसे ऐसे आपको एक इंच पीछे हटा देना है। बैक गला हम फ्रंट से बड़ा करते हैं तो, क्योंकि ये जो आर्महोल है ये है साढ़े छः इंच पे और गले की लंबाई हो गई है साढ़े सात इंच पे, तो इस आर्महोल से गला नीचे चला गया है। गला आर्महोल से नीचे चला गया है तो इसलिए आपको आर्महोल भी पीछे हटाना होगा। ऐसे आप एक इंच आर्महोल को पीछे हटा लीजिए, क्योंकि जब हम पहनते हैं तो हम यहाँ से जैसे सवा दो इंच पे निशान लगाते हैं, अगर हम डीप गला पहने हुए को नापते हैं तो यहाँ से आपको मिलेगा करीब नौ इंच। अब हम यहाँ से देखेंगे कि नौ इंच कितना हो जाता है। यहाँ से सवा दो इंच पे निशान लगाया, डबल में हो गया साढ़े चार और सिलाई में आके हो गया साढ़े पाँच। अगर हम नापते हैं तो लगभग नौ इंच के करीब आता है, तो इसलिए ये आर्महोल खुद ही पीछे हट जाता है। अगर हमारा बैक गला बड़ा होता है तो आर्महोल खुद ही पीछे हट जाता है इस तरीके से, तो इसलिए आपको यहाँ से एक इंच पीछे हटा लेना है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं।
तो देखिए आपको आर्महोल की कटिंग इस तरीके से करनी है अगर आप back गला बड़ा करते हैं तो। तो, तो देखिए हमने गला और आर्महोल की कटिंग कर ली है। अब आप फिटिंग का निशान लगा लीजिए, आप चाहे प्लेट का निशान लगा लीजिए और चाक ही आपको जो भी निशान लगाना है लगा सकते हैं, लेकिन आपको बैक गले के हिसाब से आर्महोल सेम तरीके से कटिंग करना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।